प्रतिमा विधी विधान से स्थापित की जाती है इसके लिए भी शुब मुरत देखा जाता है एक दिन मूर्ति स्थापना के बाद यानि माग शुकल पश्टी को विसरजन किया जाता है आईए जानते हैं कि वसन पंचमी पर मूर्ति स्थापना कैसे करें माग शुकल पंचमी के दिन इसनान आदी से निबटने के बाद आप पीले वस्त्र धारण करें पूजा इस्थल को साफ करके गंगा जल से पवित्र करें अब मा सरस्वती को गंगा जल से इसनान कराएं इसके बाद देवी सरस्वती को सफैद वस्त्र पहनाएं साती सिंदूर और श्रंगार की वस्तूओं से उनको सुशोबित करें अब उनकी प्रतिमा को पूजा इस्थल पर इस्थापित करतें फिर वहां कलश स्थापना के साथ शिरी गनेश जी और नव ग्रह की विधी पूर्वक पूजा करें अब मात सरस्वती को सफैद और पीले फूल और मालाएं अर्पित करें गंद धूप दीप आदी से पूजन करें उनको पीले फल चणाएं मा की चरणों में कुलाल भी अर्पित करें आपको ये भी बता दें कि पंचमी के दिन मूर्ती स्थापना होती है और पश्टी के दिन मूर्ती विसरजन होता है इसके लावा आपको ये भी बता दें कि धार्मिक मानिता है कि देवी सरस्वती जिस पर महरबान हो जाएं उसे शिक्षा कला संगीत और साहिति से जुड़े सभी कारे बिना विग्य के पूरे हो जाते हैं और वो इन छेतरों में खूब तरक्की करता है फिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें